जय हिंद एवरीवन। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, अगर आप इस साल अग्निवीर में ऑनलाइन कराए हो, इस साल आपको अग्निवीर का पेपर देने जाना है तो ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो उन सभी साथियों के पास शेयर कर देना जितने साथियों को इस साल अग्निवीर का पेपर देने जाना है, क्योंकि इंडियन आर्मी के तरफ से इंडियन आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पर 2024 में जो अग्निवीर का पेपर होने वाला है उसका कैलेंडर जारी कर दिया है। अगले साल ऐसा कैलेंडर जारी नहीं किया गया था, लेकिन इस साल एक कैलेंडर जारी किया गया है और उस कैलेंडर के माध्यम से ये बताया गया है कि अग्निवीर जीडी का पेपर इतने तारीख से इतने तारीख के बीच में होगा और मतलब एक दिन में इतना शिफ्ट रहेगा, इतने बजे से इतने बजे तक मतलब पेपर होगा। और अग्निवीर डब्ल्यूएमपी जो वोमेन मिलिट्री पुलिस होता है उसका पेपर इतने तारीख को होगा, उसके बाद से क्लर्क का पेपर इतने तारीख को होगा, मतलब सभी ट्रेड के पेपर के डेट के बारे में बता दिया गया है, ठीक है ना। मैं आप लोगों को सारी चीज़ों को समझा दे रहा हूँ। और एक बात और मैं आप लोगों से बता दे रहा हूँ, जितने लोग भी बार बार कमेंट करके ये पूछ रहे हो कि भाई इस साल अग्निवीर में कितने फार्म भरे जा चुके हैं, हमारे यारों में कितने लड़के ऑनलाइन कराए हैं, तो मैं आप लोगों को एक बात बताऊं मेरे भाई, अगले साल जब अग्निवीर का ऑनलाइन हुआ था ना, तो जितने भी मीडिया वाले हैं ये सब के सब अपने अपने न्यूज में ये छापे थे कि इस यारों में इस साल इतने लड़के अग्निवीर में ऑनलाइन कराए हैं, अग्निपथ योजना बहुत बढ़िया है, लड़के एकदम मतलब चढ़ बढ़ के ऑनलाइन करा रहे हैं, चढ़ बढ़ के हिस्सा ले रहे हैं। लेकिन इस साल पता नहीं ये मीडिया वाले किस बिल में घुस गए हैं, इस साल इन लोगों को पता नहीं चल रहा है कि कितने लड़के ऑनलाइन कराए हैं और कितने लड़के ऑनलाइन नहीं कराए हैं। इसके पीछे का रीजन यही हो सकता है कि इस साल अगले साल इतना लड़के अग्निवीर में ऑनलाइन नहीं कराए हैं, ठीक है ना, इसीलिए मीडिया वाले छुपा रहे हैं सब, इसीलिए मीडिया वाले डाटा नहीं दे रहे हैं सब। मैं भी जैसे सर्च किया हूँ, ये जानने का कोशिश किया हूँ कि मतलब कितने लड़के इस बार ऑनलाइन कराए हैं, लेकिन ये पता नहीं चल पाया है। इससे पता चला है कि भाई अगले साल जितने लड़के ऑनलाइन कराए थे इस साल उतने लड़के नहीं ऑनलाइन कराए हैं। तो जितने भी साथी इस साल अग्निवीर पेपर का तैयारी कर रहे हो, आप लोग को इस साल ज़्यादा डरने का जरूरत नहीं है। पढ़ाई जिस तरह से कर रहे हो उस तरह से पढ़ाई करो, आप लोगों को फाइनल मेरिट लिस्ट तक पहुंचना है तो अच्छा से अच्छा नंबर लाने का कोशिश करो, लगातार प्रैक्टिस करते रहो। लेकिन अगले बार जितना ऑनलाइन इस साल नहीं हुआ है, ठीक है ना। हम लोग ज्वाइन इंडियन आर्मी के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। इंडियन आर्मी के तरफ से जो कैलेंडर जारी किया गया है वो कैलेंडर, ये जो व्यू आल लिखा गया है ना, जब आप व्यू आल पर क्लिक करोगे दिया गया है, ठीक है ना। इस पर जब हम लोग क्लिक करेंगे हमने पूरा कैलेंडर खुल के आ जाएगा। ये कैलेंडर मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भेज दूंगा। मेरा टेलीग्राम चैनल Nilesh Vlogs के नाम से है। अगर आप अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हो तो मैं अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर आप लोग जुड़ जाना, ठीक है ना। ये कैलेंडर आप लोगों को मेरे टेलीग्राम में मिल जाएगा। अब यहाँ पर बताया गया है, यहाँ डेट लिखा गया है, यहाँ शिफ्ट लिखा गया है, यहाँ रिपोर्टिंग टाइम लिखा गया है, यहाँ गेट क्लोज टाइम लिखा गया है, शिफ्ट टाइमिंग लिखा गया है। यहाँ जैसे इस बार बता दिया गया है कि कितना क्वेश्चन मतलब किस में पूछा जाएगा और यहाँ टाइमिंग भी बता दिया गया है, ठीक है ना। अब देखो 22 अप्रैल से आप लोग का अग्निवीर का पेपर चालू होगा, तो सबसे पहले अग्निवीर जीडी का पेपर होगा, ठीक है ना।
अग्निवीर जीडी का पेपर एक दिन में तीन शिफ्ट में आपका पेपर होगा। जो पहला शिफ्ट आपका रहेगा ना, उसका जो टाइमिंग रहेगा सात बजे आपका रिपोर्टिंग टाइमिंग रहेगा। सात बजे से पेपर नहीं चालू होगा, रिपोर्टिंग टाइमिंग रहेगा, ठीक है ना। जब पेपर देने मतलब सात बजे आप लोगों को सेंटर पर पहुंच जाना है और आठ बजे गेट क्लोज हो जाएगा, मतलब गेट बंद हो जाएगा। उसके बाद से साढ़े आठ बजे से पहला शिफ्ट वाला पेपर चालू होगा, साढ़े नौ बजे तक चलेगा। एक घंटा आप लोगों का पेपर होगा अग्निवीर जीडी का, ठीक है ना। और क्वेश्चन उसमें जैसे टोटल पचास प्रश्न रहेंगे। अब जो दूसरा शिफ्ट है, दूसरा शिफ्ट का जो रिपोर्टिंग टाइमिंग है ना, दस बजे रिपोर्टिंग टाइमिंग है और ग्यारह बजे गेट मतलब क्लोज हो जाएगा, गेट बंद हो जाएगा। उसके बाद से साढ़े ग्यारह बजे से दूसरा शिफ्ट वाला पेपर चालू होगा और साढ़े बारह बजे तक चलेगा, ठीक है ना। और ये प्रश्न तो उतने ही रहेंगे, टाइमिंग तो उतने ही मिलेंगे। उसके बाद से तीसरा शिफ्ट वाला जो है ना, एक रिपोर्टिंग टाइमिंग है, ठीक है ना, और दो बजे जैसे गेट बंद हो जाएगा। तीसरा शिफ्ट का पेपर आपका साढ़े दो बजे से चालू होगा और साढ़े तीन बजे तक चलेगा, ठीक है ना। तो ये रहा आपका एक दिन में जैसे तीन शिफ्ट में कितने कितने बजे पेपर होगा उसका टाइमिंग, ठीक है ना। तो ये टाइमिंग आप लोगों के लिए बहुत मायने रखता है। और अब अब बात कर लेते हैं कि अग्निवीर जीडी का पेपर कितने तारीख तक चलेगा। तो देखो इधर लिखा गया है Agniveer general duty, Agniveer general duty का जो है ना यहाँ पर पच्चीस तारीख तक दिया है, यहाँ पर दिया है, यहाँ से ले लेते हैं उनतीस तारीख तक, आपका उनतीस अप्रैल तक अग्निवीर जनरल ड्यूटी का पेपर चलेगा, ठीक है ना। यहाँ पर पूरा बताया गया है, बाईस को होगा, तेईस को होगा, चौबीस को होगा, पच्चीस को होगा और उनतीस को होगा। उसके बाद से आपका तीस अप्रैल आ जाता है। तो यहाँ पर लिखा गया है Agniveer general duty women MP, मतलब वोमेन मिलिट्री पुलिस लड़कियों का जो पेपर होगा ना तीस अप्रैल को होगा। वोमेन मिलिट्री पुलिस लड़कियों का पेपर तीस अप्रैल को होगा और उन लोगों का सिर्फ एक ही शिफ्ट में हो जाएगा, ठीक है ना। लड़कियों को सुबह में जाना है, देखो सात बजे रिपोर्टिंग टाइमिंग है, आठ बजे गेट क्लोज हो जाएगा, बंद हो जाएगा, साढ़े आठ बजे से पेपर चालू होगा, साढ़े नौ बजे तक चलेगा लड़कियों का, ठीक है ना। एक ही यहाँ पर लड़कियों का एक ही मतलब शिफ्ट बनाया गया है। उसके बाद से अग्निवीर टेक्निकल कहा जाता है, तो जो आपका अग्निवीर टेक्निकल है, अग्निवीर टेक्निकल भी तीस अप्रैल को होगा और इसका भी यहाँ पर टाइमिंग दिया गया है, ठीक है ना। तो इसको आप लोग देख लेना, इसका टाइमिंग यहाँ टेक्निकल का दिया गया है। उसके बाद से अग्निवीर ट्रेडमैन आठ पास दिया है, अग्निवीर ट्रेडमैन दस पास दिया है। तो हमें लग रहा है कि ज्यादा लड़के इस बार ऑनलाइन नहीं करा पाए हैं, एक ही दिन में पूरा का पूरा आपका अग्निवीर ट्रेडमैन जो आठ पास वाला है ना उसका भी तीस अप्रैल को हो जाएगा। देखो यहाँ पर लिखा गया है, और एक ही शिफ्ट में आपका ट्रेडमैन वाला पेपर भी समाप्त हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर अग्निवीर दस पास वाला जो ट्रेडमैन है उसका भी एक ही शिफ्ट में होगा, वो भी तीस अप्रैल को, ठीक है ना। यहाँ पर देखो तीस अप्रैल को होगा, एक ही शिफ्ट में पूरा पेपर आपका समाप्त हो जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर एन ए का दिया है नर्सिंग असिस्टेंट का, तो नर्सिंग असिस्टेंट का पेपर आपका दो मई को होगा। नर्सिंग असिस्टेंट वाले भाई यहाँ पर देख लेंगे अपना, ठीक है ना। इसमें आर टी जे सी ओ आ गया है, आ गए हैं, तो जितने लोग इसमें ऑनलाइन कराए होंगे वो लोग अपना देख लेंगे। मिला जुला कर ये पूरा देखने के बाद यही पता चल रहा है कि अग्निवीर जनरल ड्यूटी में सिर्फ मतलब इसका पेपर सिर्फ बाईस से लेकर उनतीस तारीख तक होगा। बाकी तीस अप्रैल को आपका अग्निवीर जनरल ड्यूटी डब्ल्यू एम पी का भी हो जाएगा, टेक्निकल का भी हो जाएगा। उसके बाद से आपका आठ पास ट्रेडमैन का भी हो जाएगा और दस पास ट्रेडमैन का भी हो जाएगा, ठीक है ना। तो एक ही दिन इसका पूरा का पूरा पेपर दे दिया है और एक ही शिफ्ट में दे दिया है, तो ये आप लोगों के लिए एक अच्छा संकेत है, ठीक है ना। अग्निवीर पेपर का तैयारी कर रहे हो तो पिछले साल जितना भी जीके जीएस का प्रश्न अग्निवीर के पेपर में पूछा गया था वो पूरा का पूरा आप लोगों को पेपर देने जाने से पहले एक बार पढ़ ही लेना है। वो सारा जीके जीएस का प्रश्न एक ही जगह आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, उसका कोई भी चार्ज नहीं है। आप लोगों को प्ले स्टोर से Nilesh defence career application download करना है, ये मेरा ही एप्लीकेशन है, ठीक है ना। इस एप्लीकेशन से हजारों लोग इस साल अग्निवीर पेपर का तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पर मॉक टेस्ट लगा रहे हैं। तो आप लोग भी इस एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो और P by Q previous year वाला पूरा प्रश्न आप लोग वहां से देख सकते हो। फ्री कंटेंट में, मतलब Nilesh defence career YouTube channel पर जितना भी क्लास चलता है उसका पूरा पीडीएफ आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। और अगर आपको मॉक टेस्ट लगाना है तो सिर्फ निन्यानवे रुपए में आपको पूरे तीस मॉक टेस्ट देखने को मिलेंगे और बहुत अच्छा है। यहाँ से भी आप लोग का अग्निवीर पेपर का तैयारी बहुत अच्छे तरीके से हो सकता है। तो फटाक से नीलेश डिफेंस करियर एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लो और मॉक टेस्ट लगाना शुरू कर दो, ठीक है ना, क्योंकि मॉक टेस्ट लगाओगे तो आपको टाइम मैनेज करना आ जाएगा। बात बताने का कोशिश किया हूं, जब आप अग्निवीर का पेपर देने जाओगे तो साथ में कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लेकर जाना है। देखो, आप लोगों के साथ आप लोगों का एडमिट कार्ड होना चाहिए, आप लोगों का आधार कार्ड होना चाहिए और साथ में आपका फोटो होना चाहिए, फोटो ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। और साथ में हो सके तो एक पेन भी लेकर जाना। अंदर जब मैथ सॉल्व करना रहता है ना तो वहाँ पर वो लोग सादा कागज दे देते हैं, किसी किसी सेंटर में पेन नहीं मिलता है। तो यही पूरा डॉक्यूमेंट लेकर आप लोगों को पेपर देने जाना है। इसके अलावा अगर आप लोगों को कुछ और इंपॉर्टेंट जानकारी चाहिए तो कमेंट करके बताना, ठीक है ना, मैं आप लोगों को बताने का कोशिश करूंगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।